नमस्कार, मैं हूं विकल्प कुदेशिया और आप देख रहे हैं न्यूज़ टीवी। अभी हम उसी करमपुर गांव में मौजूद हैं जहां पर अभी थोड़ी देर पहले ही दंगाइयों के द्वारा पुलिस प्रशासन पर हमला किया गया। आपको बता दें कि ये वही मदरसा है और पीछे मेरे मस्जिद है जहां पर कुछ दंगाइयों द्वारा अभी पुलिस पर पथराव किया गया, चौकी को घेराव किया गया। बैरियर नंबर दो थाना नग, थाना इज्जत नगर पर यह घटना को अंजाम दिया गया। हालांकि पुलिस ने समय रहते अपनी एहतियात बरतते हुए पुलिस को पुलिस द्वारा दंगाइयों को खदेड़ दिया गया और सर्च ऑपरेशन चलाने के बाद करीबन 20 से 40 लोगों को पुलिस हिरासत में लिया गया है। और आप जिस तरह से देख पा रहे हैं अभी पीछे जो मदरसा और पूरा बिल्कुल शांति का माहौल इस समय यहाँ पर बना हुआ है। लेकिन कुछ देर पहले आपको मैं बता दूं, यहाँ पर इन्हीं गलियों में 400 उपद्रवी मौजूद थे। हालांकि इस बात के इनपुट भी मिले हैं कि ये जमातियों की जो लॉकडाउन जिस तरह से चल रहा है और लॉकडाउन का पालन नहीं किया गया, पुलिस एसपी सिटी द्वारा ये इस बात को मीडिया के सामने रखा गया है कि उपद्रवियों को छोड़ा नहीं जाएगा, किसी भी तौर पर बख्शा नहीं जाएगा, लाइन एंड ऑर्डर मेंटेन किया जाएगा और अगर इस तरह की आगे चूक होंगी तो कड़े निर्देश और कड़े कार्रवाई की जाएगी। देखते रहें, बने रहें मेरा शहर मेरी खबर। विकल्प कुदेशिया, Bareilly, उत्तर प्रदेश।